नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पंचायत सचिव, शिक्षक और जिला स्तरीय पदों पर फिर से शुरू होगी बहाली प्रक्रिया। कार्मिक विभाग अगले सप्ताह में डिप्लोमा स्तरीय विभिन्न परीक्षाओं के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को प्रस्ताव भेजेगा। इससे हजारों की संख्या में नई नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त होगा। बता दें, उसके साथ ही राज्य के तेरह अनुसूचित जिलों में पंचायत सचिव और शिक्षक समेत विभिन्न पदों के लिए फिर से बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। विभाग ने हाई कोर्ट के आदेश के बाद पूर्व में जारी संकल्प वापस ले लिया है, जिस कारण जिला स्तर के समूह ख, राजपत्रित समूह ग और समूह घ के पदों पर नियुक्तियों में विराम लग चुका है। ज्ञात हो कि स्थानीय निवासियों को प्राथमिकता देने संबंधित निर्णय की घोषणा के साथ ही यह कहा गया है कि जिन परीक्षाओं में नियुक्ति पत्र जारी नहीं हुआ है वह सभी रद्द कर दिए जाएंगे। इसके साथ ही एक बार फिर पंचायत सचिव और शिक्षकों की बहाली के लिए प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें, गैर अनुसूचित जिलों के लिए सरकार ने पहले ही संकल्प वापस ले लिया था। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार 23 जनवरी को राज्य के कई स्थान पर बारिश होगी। इस दौरान गढ़वा, डाल्टनगंज, लातेहार, लोहरदगा, चतरा, कोडरमा, Ranchi, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, गुमला और हजारीबाग में ओलावृष्टि का येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 24 और 25 जनवरी को उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और मध्य भाग में हल्के बारिश होगी। बता दें, मौसम पूर्वानुमान के मुताबिक आसमान में बादल छाने के बाद रात के तापमान में दो से चार डिग्री की बढ़ोतरी भी होगी। इसके दो दिन बाद न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट होगी। परीक्षा में कट ऑफ डेट के बदलाव पर रघुवर दास ने लगाए गंभीर आरोप। राज्य में नियुक्तियों को लेकर Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राज्य की hemant Soren सरकार पर खूब आरोप लगाए हैं। उन्होंने नियुक्ति नियमावली को बदलाव को लेकर सरकार की मंशा पर सवाल खड़ा करते हुए कहा है कि वर्तमान जेएमएम कांग्रेस सरकार ने राज्य में नियुक्तियों से संबंधित पूर्व में जारी किए गए विज्ञापनों, जिनके संबंध में चयन की प्रक्रिया पूरी भी कर ली गई थी, उसे रद्द कर दिया है। अब नए सिरे से नई नियमावली बनाकर विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें उम्र सीमा से संबंधित कट ऑफ डेट को भी बदलाव किया गया है, जिसकी वजह से लाखों अभ्यर्थी परीक्षा देने से वंचित हो रहे हैं। Jharkhand के छात्रों में असीम प्रतिभा, फिर भी जाना पड़ता है दूसरे शहर। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि राज्य में कई अच्छे विद्यालय हैं। प्लस टू स्कूलों के लिए Jharkhand हब के रूप में जाना जाता है, लेकिन अभी भी हमें सरकारी विद्यालयों की स्थिति में सुधार लाने की दिशा में काफ़ी प्रयास करना होगा। उन्होंने यह भी कहा कि नेतरहाट आवासीय विद्यालय की पूरी देश में ख्याति थी, लेकिन आज इसकी स्थिति पूर्व की तरह नहीं है। इसके कारणों को जानकर निदान कराना होगा। राज्यपाल शुक्रवार को एसोचैम द्वारा वर्चुअल मोड में आयोजित एजुकेशन एक्सीलेंस समिट को संबोधित कर रहे थे।
सरना धर्म कोड को लेकर दिल्ली में 23 फरवरी को प्रदर्शन। राष्ट्रीय आदिवासी इंडिजीनियस धर्म समन्वय समिति भारत की ओर से आदिवासियों के लिए अलग धर्म कोड की मांग को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर में 23 फरवरी को धरना और प्रदर्शन कार्यक्रम का आयोजित किया गया है। बता दें, प्रदर्शन के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कैबिनेट में आदिवासियों की जायज मांग को पूरा करने की मांग की जाएगी। संगठन इसकी मांग लगातार केंद्र सरकार से पूर्व से कर रहा है। अलग धर्म कोड की मांग नहीं माने जाने पर देश भर में आदिवासी समाज की ओर से आंदोलन किया जाएगा। बता दें, संगठन के मुख्य संयोजक अरविंद उरांव शनिवार को नगरा टोली में सरना भवन में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। सिमडेगा डीसी से पीएम मोदी ने पूछा, कैसे करते हैं मोटिवेट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार के देश का पांच आकांक्षी जिला के जिलाधिकारियों के साथ बात की। इस दौरान उन्होंने सिमडेगा डीसी सुशांत गौरव से भी बात की। दोनों के बीच करीब चार मिनट तक वर्चुअल माध्यम से बातचीत हुई। बता दें, बातचीत के दौरान डीसी सुशांत गौरव ने सिमडेगा जिले के विकास की सकारात्मक तस्वीर पेश की। उन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि के क्षेत्र में व्यापक बदलाव होने के कारण खेल में बेहतरीन उपलब्धि हासिल करने की बात कही। उन्होंने कहा कि जिले को हॉकी के नर्सरी के नाम से जाना जाता है और जिले की बेटी सलीमा टेटे ने ओलंपिक में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। बातचीत के क्रम में पीएम मोदी ने पूछा कि वे अपने टीम के साथ किस प्रकार कार्य करते हैं और उसे कैसे मोटिवेट करते हैं। Jharkhand की तीरंदाज बिटिया कुमारी सविता को पीएम मोदी देंगे बाल शक्ति पुरस्कार। Jharkhand की राजधानी Ranchi के सिल्ली की तीरंदाज बिटिया कुमारी सविता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाल शक्ति पुरस्कार से सम्मानित करेंगे। बता दें, 24 जनवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री सिल्ली के टोंगटोंग गांव की रहने वाली सविता को सम्मानित करेंगे। सविता को यह पुरस्कार प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के तहत दिया जा रहा है। बता दें, सिल्ली के बिरसा मुंडा आर्चरी सेंटर की तीरंदाज सविता को यह पुरस्कार 2021 के लिए दिया जा रहा है। पिछले साल ही सविता का चयन इस पुरस्कार के लिए कर लिया गया था। 25 जनवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री मोदी ने सविता के साथ संवाद भी किया था। Jharkhand के बड़े मोटरसाइकिल चोर गिरोह का पर्दाफाश, आठ चोर गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी Ranchi, लोहरदगा, गुमला तथा लातेहार जिले से बाइक चोरी कर बेचने वाले गिरोह का कुड्डू पुलिस ने खुलासा किया है। बता दें, पुलिस ने गिरोह के सरगना सहित आठ अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। चोरी की इक्कीस बाइक बरामद की गई है। बता दें, गिरोह के पांच सदस्य अभी भी फरार है। लोहरदगा जिले में चोरी की मोटरसाइकिल बरामदगी मामले में सबसे बड़ी सफलता कुड़ू पुलिस को मिली है। कुड़ू थाना में आयोजित प्रेस वार्ता में एसडीपीओ वशिष्ठ नारायण सिंह ने यह जानकारी दी है।
केंद्र में अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति के लिए राज्य की सहमति को दरकिनार करने पर विरोध। केंद्र में बड़े पैमाने पर केंद्रीय सेवा के अधिकारियों की कमी को देखते हुए केंद्रीय कार्मिक विभाग एक संशोधन की तैयारी में है। इसके तहत राज्य में तैनात केंद्रीय सेवा के अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति सीधे केंद्रीय स्तर पर की जा सकती है। इसके ड्राफ्ट पर Jharkhand सरकार ने 12 जनवरी को अपनी आपत्ति दर्ज कराई दी थी। इसके बाद एक बार और संशोधित प्रस्ताव का ड्राफ्ट राज्य सरकार को मिला है। बता दें, अब इस ड्राफ्ट पर आपत्ति दर्ज कराते हुए मुख्यमंत्री hemant Soren ने सीधे प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है। पत्र में सोरेन ने लिखा है कि संशोधित ड्राफ्ट के प्राविधान पहले से भी अधिक कठोर है। Jharkhand में शनिवार को सत्रह सौ पचपन नए केस मिले हैं, जबकि अड़तीस सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में शनिवार को नौ मरीज की मौत भी हुई है। Jharkhand में शनिवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस हज़ार छः सौ इकतीस है। भारत में तीन लाख सोलह हज़ार दो सौ नौ केस मिले हैं, जबकि दो लाख इक्यावन हज़ार एक सौ आठ मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ बीस है। आईसीयू में भर्ती है स्वर कोकिला लता मंगेशकर। भारत रत्न स्वर कोकिला लता मंगेशकर को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, लता मंगेशकर को कोरोना के साथ निमोनिया होने की भी बात सामने आ रही है। ऐसे में राज्य के कलाकारों ने उनकी स्वस्थ होने की कामना की है। ऐसे में राज्य के कलाकारों में प्रसिद्ध पद्मश्री मधु मंसूरी हंसमुख ने लता मंगेशकर के स्वास्थ्य की कामना करते हुए कहा कि उनके आवाज़ में जो जादू है वो सुनते ही रोम रोम को जागृत कर देता है। ऐसे में अपने देशवासियों से उनके जल्द से जल्द स्वस्थ होने की कामना करने को कहूँगा, ताकि वो जल्द स्वस्थ हो और हम उनसे उनकी गीतों को सुन सके। कृषि व जल संरक्षण को सशक्त करने के लिए आंगनवाड़ी केंद्रों को बनाया जाएगा मॉडल। आकांक्षी जिला चतरा में स्वास्थ्य, पोषण एवं शिक्षा के क्षेत्र में अपेक्षित सुधार हुए हैं। बता दें, सदर अस्पताल से लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र तक मरीजों को बेहतर चिकित्सीय व्यवस्था उपलब्ध कराई जा रही है। वहीं बुनियादी सुविधाएँ सुदृढ़ की जा रही है। Ventilator, SNCU, oxygen plant, ICU, operation theatre, digital x-ray सुविधाएँ विकसित की गई है। बता दें, सदर अस्पताल में पंद्रह डॉक्टर पदस्थापित भी हैं। इनमें नर्स से लेकर विभिन्न रोगों के विशेषज्ञ डॉक्टर शामिल हैं। इतना ही नहीं, पचास से पचपन स्टाफ कार्यरत हैं। बता दें, उन केंद्रों के बच्चों को प्ले स्कूल की तरह ऑडिट व वीडियो के जरिए पठन पाठन प्रारंभ किया गया है। हालाँकि कोरोना संक्रमण के कारण आंगनबाड़ी केंद्रों में पिछले करीब दो वर्षों से पठन पाठन ठप है।
सिमडेगा में उन्नत खेती के लिए चल रही कई योजनाएँ। सिमडेगा जिले में कृषि कार्यों को बढ़ावा देने के लिए लगातार नई कार्य योजनाओं व कार्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है, जिससे कि जिले के कृषक सालों भर खेती कर अपनी आमदनी को दोगुनी कर सके, साथ ही अपने जीवन स्तर को ऊँचा कर सके। बता दें, सिमडेगा जिले के डीसी सुशांत गौरव के निर्देश में हाल ही में कासजोर डैम के नहर के कमांड एरिया का सर्वे किया गया है। पिछले दिनों अधिकारियों की टीम तमड़वा पंचायत के कोनसेरा, कामतरा, तामड़ा आदि गांवों में नहर किनारे की भूमि का सर्वे करना शुरू किया है। Jharkhand में जल्द निकलेगी चौदह हजार शिक्षकों के लिए वैकेंसी। राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के चौदह हजार रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। बता दें, संशोधन प्रस्ताव को कार्मिक, वित्त एवं विधि विभाग को भेजा गया था। तीनों विभागों से नियमावली को सहमति मिल गई है। अब नियमावली स्वीकृति के लिए कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। अब राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बता दें, राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के पच्चीस हजार एक सौ उनहत्तर पद सृजित हैं। वर्तमान में इनमें से चौदह हजार पद रिक्त हैं। नियुक्ति के लिए परीक्षा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाएगी। Jharkhand बंद से पहले नक्सलियों ने उड़ाए दो मोबाइल टावर। एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस और उसकी पत्नी शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में नक्सलियों द्वारा बुलाए गए Jharkhand और बिहार बंद 27 जनवरी के पूर्व प्रतिरोध दिवस के दौरान नक्सलियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। बता दें, भाकपा माओवादी संगठन का प्रतिरोध दिवस शुक्रवार से शुरू हो गया है। Jharkhand के गिरिडीह जिले में नक्सलियों ने दो मोबाइल टावर उड़ाकर अपनी उपस्थिति दर्ज करा दी है। इधर नक्सलियों के द्वारा टावर उड़ाए जाने की घटना के बाद पुलिस अलर्ट है और इलाके में नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान भी तेज कर दिया गया है। मैट्रिक इंटर परीक्षा एक चरण में आयोजित करने की तैयारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक अगले सप्ताह मैट्रिक व इंटर की परीक्षा को लेकर बड़ी घोषणा कर सकता है। बता दें, इस बार कोरोना की वजह से बोर्ड परीक्षा एक ही चरण में आयोजित करने की तैयारी भी है। इसे लेकर शुक्रवार को जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने परीक्षा की तैयारी को लेकर आपातकालीन बैठक कर रणनीति तय की है। बैठक में सभी पदाधिकारियों व कर्मियों से Jharkhand भर के परीक्षा केंद्रों की स्थिति की जानकारी ली गई। बता दें, कोरोना काल में अधिकांश स्कूल बंद हैं, ऐसे में व्यवस्था को लेकर परेशानी सामने आ सकती है। मालूम हो कि अब तक मैट्रिक व इंटर के परीक्षा की तिथि घोषणा दिसंबर 2021 और मई 2022 को की गई थी। रिम्स में अब मरीजों की ओपन हार्ट सर्जरी बिल्कुल निःशुल्क। रिम्स में अब ओपन हार्ट सर्जरी निःशुल्क करने की तैयारी है। इसके लिए रेट कॉन्ट्रैक्ट लगभग पूरा कर लिया गया है। बता दें, मार्च से हार्ट सर्जरी पर सभी वर्ग के लोगों को लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। हालाँकि शुरुआती चरण में एपीएल वर्ग के लोगों को काफ़ी सस्ती दर पर सुविधा मुहैया कराई जाएगी, जो निजी अस्पतालों की तुलना में अस्सी प्रतिशत से अधिक कम होगी। इसके बाद बीपीएल के साथ साथ एपीएल के मरीजों को भी निःशुल्क सुविधा दी जा सकती है।
Jharkhand के मल्टीपर्पज मंडल डैम परियोजना को बजट से उम्मीद। केंद्रीय बजट 2022-23 से Jharkhand को कई उम्मीदें हैं। बता दें, इन उम्मीदों में बहुचर्चित मंडल डैम के निर्माण कार्य की शुरुआत भी शामिल है। दरअसल पूरी परियोजना में 80 प्रतिशत से ज़्यादा राशि केंद्र सरकार को ही खर्च करना है। बता दें, 1622 करोड़ की लागत वाली इस परियोजना में केंद्र तेरह सौ अठहत्तर करोड़ रुपए देने होंगे। लातेहार जिले के प्रसिद्ध मंडल डैम के निर्माण का कार्य आरंभ होने की आस यहां की जनता लगाए बैठी है। बता दें, इस डैम के चालू होने से Jharkhand के लातेहार, पलामू समेत बिहार के बड़े भूभाग को फायदा मिलेगा। वैक्सीन नहीं लेने वाले परीक्षा नहीं दे सकेंगे, 31 जनवरी तक टीका अनिवार्य। शहर के निजी स्कूलों ने नोटिस जारी कर बच्चों को चेतावनी दी है कि उन्होंने अगर वैक्सीन नहीं ली तो उन्हें ऑफलाइन क्लास में शामिल नहीं किया जाएगा और परीक्षा में भी नहीं बैठने दिया जाएगा। बता दें, यह आदेश जिला प्रशासन की ओर से आदेश जारी करने के बाद किया गया है। इससे छात्रों पर दबाव बढ़ गया है। उन्हें हर हाल में 31 जनवरी तक वैक्सीन ले लेना होगा, अन्यथा उन्हें परीक्षा में बैठने में समस्या होगी। नक्सली महाराज प्रमाणिक को भेजा गया जेल। Jharkhand के हार्डकोर नक्सली महाराज प्रमाणिक को सरायकेला खरसावां पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के बीच शनिवार को जेल भेज दिया है। बता दें, दोपहर करीब तीन बजे उसे Ranchi से कड़ी सुरक्षा के बीच सरायकेला के सदर अस्पताल लाया गया, जहां स्वास्थ्य व कोरोना की जांच के बाद उसे न्यायालय में पेश किया गया। इसके बाद उसे जेल भेज दिया गया। आपको बता दें कि शुक्रवार को उसने Ranchi में पुलिस के समक्ष सरेंडर किया था। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या पंचायत सचिव और शिक्षक सहित अन्य परीक्षाएं जिनका रिजल्ट प्रकाशित होना बाकी है उन्हें रद्द करना चाहिए या सरकार को रिजल्ट प्रकाशित करना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.